राज्य में भूक और थंड से मोते हो रही है और सरकार अपने एक वर्स के कारेकाल का गुंगान करोडो रुपे खर्च कर जनता के बीच बता रही है जबकि हकीकत यह है कि राज सरकार का कारेकाल एक वर्स में ही भी फलसावित हो रहा है राज के मूल निवासियों को ही ना तो केंद्र की और ना ही राज सरकार की योजनाओं का लाव मिल पारा है उक्तबाते चन्दन क्यारी विधायक सहपूर मंत्री एबं भाजपा अनुसुची मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष अमर्क मर्बावरी ने रभी बार को बुकारो जिला के नावाडी प्रखंड के सुरही पंचायत के पासी टोला में ठंड से हुई मौत के जाच के दोरान कह जल्द ही वहां की भी रिपोर्ट सारजनिक की जाएगी राज्य में भूक और ठंड से मात्म से आपने दिखा है कि रगुपासी और यहां पासी परिवार की जो 35-30 परिवार के लोग है यहां आज भी अपने मूल भूत आवसक्ताओं के लिए कैसे बीबस है ठंड के कारण रगुपासी की मिर्टी हो गई यहां सारे लोग बोल रहा है सभी निर्मल और निर्मो हो लोग है कोई चल परपंजिन के मने में नहीं है इन्होंने साब कहा है कि यहां बिख्छा ठंड को खाते थे इतने बड़े आबादी पे सिर्फ तीन कंबल उनको मिला है और लोग बा इस परिवार को आपदा परबंदन से चारलाक रुप्या का मुआप जादे जितने भी पासी परिवार के यहां रहने वाले लोग है सब को परधान मंत्री के तरफ से जो दिया जाता है खात सुच्छा गारेंटी योजना के तरफ सभी को आनने की व्योस्ता कराए और सभी क को घर रहने के लिए और यहां पीने की फानी की बहुस्ता नहीं एक चापा कलका इमेडियर बहुस्ता करें और साथी साथ ऐसे गरीब लोगों को दलित बंचित लोगों को जो सरकार है या सरकार के जो नुमाइंदे हैं और इनको दबाने का काम नहीं कर इनके आवाजों को दबाने का काम कर जिस तरह से आप और नहीं देखा कि आतियह साथ इस तरह से इनके आवाज को को दवाने का काम किया गया जैसे इसे मुद्धे को भठकाने का काम किया गया